ब्लॉक फतेहाबाद के गांव सिलावली में आंगनबाड़ी केंद्र पर पुष्टाहार लेने गई महिला के साथ की मारपीट। अधिकारियों की घोर लापरवाही के चलते फतेहाबाद क्षेत्र में गर्भवती महिलाओं और बच्चों को वितरण होने वाले पुष्टाहार में बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार किया जा रहा है, लेकिन इस ओर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। ऐसा ही एक मामला ग्राम सिलावली में देखने को मिला है। आंगनबाड़ी केंद्र पर पुष्टाहार वितरण के दौरान कम राशन देने की शिकायत पर सहायता समूह के पति ने महिला के साथ मारपीट कर दी। पीड़ित महिला ने युवक के विरुद्ध थाना फतेहाबाद में तहरीर दी। शनिवार अपराह्न लगभग तीन बजे सिलावली निवासी कासन देवी पत्नी कालीचरण आंगनबाड़ी केंद्र पर पुष्टाहार लेने के लिए पहुंची, जहां उससे हस्ताक्षर कराने के बाद आंगनबाड़ी कार्यकर्ता अनीता देवी द्वारा मात्र दलिया दिया गया। इस पर कासन देवी ने आंगनबाड़ी कार्यकर्ता से कहा कि बहन तीन महीने में तो एक बार पुष्टाहार देती हो, फिर भी रिफाइंड और चने की दाल नहीं दे रही हो। तभी वहां खड़े राजेश उर्फ बाजू, जो स्वयं सहायता समूह की महिला के पति है, उसने गाली गलौज करना शुरू कर दिया और बोला कि दलिया लेना है तो ले ले, रिफाइंड और चने की दाल नहीं मिलेगी। जब कासन देवी ने विरोध किया तो उत्तेजित होकर कासन देवी के साथ मारपीट की गई। कासन देवी का कहना है कि राजेश ने उसके ऊपर तमंचा रखते हुए जान से मारने की धमकी दी है। कासन देवी ने राजेश के विरुद्ध थाना फतेहाबाद में तहरीर दी है। फतेहाबाद से xmtnews के लिए संवाददाता सुशील कुमार गुप्ता की रिपोर्ट।